All right, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। आज हम बात करेंगे Xiaomi 11 Lite 5G NE के बारे में, जानेंगे इसके फुल फीचर एंड specification और क्या है इस मोबाइल में कुछ खास। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.55 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 402 ppi होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास 5 की स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉयड 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, चिपसेट स्नैपड्रैगन 778G 5G होगा। और अगर बात करें इस मोबाइल के जीपीयू की, तो इस मोबाइल में एड्रीनो 642L GPU आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें 64, 8 और 5 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 4K, 1080p और 720p में अच्छी क्वालिटी इसकी फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें इस मोबाइल के सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 20 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी 1080p और 720p होगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 GB और 256 GB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो ये मोबाइल आपको 6 GB और 8 GB के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस मोबाइल के साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में एक अच्छी क्वालिटी का लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक इस मोबाइल में नहीं होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी के बारे में, जिसमें 4250 mAh की LiPo battery आपको देखने को मिलेगी। अगर चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी मिल जाएगी। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप सी USB port आपको देखने को मिलेगा। इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर आपको इस मोबाइल में मिल जाएगा। अगर बात करें NFC की, तो इस मोबाइल में NFC का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो ये मोबाइल आपको ब्लैक, व्हाइट, ब्लू और पिंक कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस 26,999 होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की, तो ये मोबाइल 2 अक्टूबर को रिलीज हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस मोबाइल का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।